Hello students, welcome to GGC online classes. हम क्लास नाइन्थ का चैप्टर कर रहे हैं matter in our surrounding. तीन पार्ट हम इसके कर चुके हैं, आज हमने इसका फोर्थ पार्ट करना है। देखो matter in our surrounding, इसमें क्या पढ़ना है हमने अभी फ़िलहाल, हम इसमें देखेंगे can matter change its state. Can matter change its state. हमने लास्ट क्लास में देखा था कि क्या मैटर अपनी स्टेट चेंज कर सकते हैं, ऑफ कोर्स कर सकते हैं। सॉलिड से लिक्विड बन सकते हैं, लिक्विड से गैस बन सकते हैं, गैस से plasma, क्योंकि गैस जब आयोनाइज हो जाती है तो वो कौन सी स्टेट होती है, अपनी plasma होती है। ठीक है, तो अब देखो आप कि क्या है, can matter change its state में मेनली दो इफेक्ट है, effect of change of temperature and effect of change of pressure. कि टेम्परेचर का इफेक्ट है और प्रेशर का इफेक्ट है, कि जैसे जैसे टेम्परेचर को चेंज करेंगे तो स्टेट पर क्या फ़र्क पड़ेगा, प्रेशर को चेंज करेंगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा। देखते हैं हम इसको। देखो अगर टेम्परेचर को अगर हम चेंज करेंगे, ठीक है, इसके बारे में हमने पिछली क्लास में पढ़ा था कि टेम्परेचर को जब हम चेंज करेंगे तो क्या होता है, जैसे कि हमने सॉलिड को गर्म किया, टेम्परेचर बढ़ाया तो वो किस में चेंज हो गया, लिक्विड में। लिक्विड को गर्म किया तो वो किसमें चेंज हो गया, गैस में। तो ये तो क्या था, हमारा टेम्परेचर का इफेक्ट था। अब देखो प्रेशर का इफेक्ट, सॉरी प्रेशर का इफेक्ट पढ़ने से पहले हम देखते हैं latent heat, कि latent heat क्या होती है। ये आपको पिछली क्लास में क्वेश्चन दिया था ना, latent heat क्या होती है, the heat energy required to change its state, कि हमारी जो हीट एनर्जी रिक्वायर होती है स्टेट को चेंज करने में। अब देखो स्टेट को कैसे चेंज करने में हीट एनर्जी रिक्वायर होती है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास क्या है, वाटर है, आपने वाटर को क्या करना है, बॉयल करना है। ठीक है, जब आपने वाटर को बॉयल करना है तो मान लो आपने यहाँ पे थर्मोमीटर लगा लिया, थर्मोमीटर पे हमारा जो टेम्परेचर है वो राइज होगा, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस होता है। अब हमने क्या किया, वाटर को बॉयल करना स्टार्ट किया। एक टाइम ऐसा भी आएगा कि टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच जाएगा और वाटर हमारा बॉयल होना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन उसके बाद भी हमने गैस को बंद नहीं किया, हम उसको फिर भी हीट कर रहे हैं, तो क्या होगा, क्या पानी और भी गर्म हो जाएगा? भाई उसका तो बॉइलिंग पॉइंट ही 100 डिग्री सेल्सियस है, तो और कैसे गर्म होगा? तो आप पता है उसको गर्म करते रहो और फिर क्या होगा, आप देखोगे कि थर्मोमीटर में जो टेम्परेचर है वो 100 ही रह रहा है। वो आप अपनी जो, जो अज्यूमिनेशन होती है कि हम क्या सोचते हैं अभी क्या होगा, 100 से 101 हो जाएगा, 102 हो जाएगा, 103 हो जाएगा। नो, नॉट पॉसिबल. क्यों? क्योंकि जो हमारा वाटर है, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट होता है हमारा 100 डिग्री सेल्सियस, तो 100 डिग्री सेल्सियस पर ही रहेगा। तो जो हमारा मतलब थर्मोमीटर में टेम्परेचर है वो आगे नहीं बढ़ेगा। तो भाई हम जो हीट दे रहे हैं वो हीट कहाँ यूज़ हो रही है, उस हीट का क्या यूज़ हो रहा है, वो हीट जा कहाँ रही है। देखो उस हीट का क्या यूज़ हो रहा है कि जो आपका लिक्विड था, जो आपका क्या था, लिक्विड था, वो किसमें चेंज हो रहा है, आपका गैस में चेंज हो रहा है। लिक्विड किसमें चेंज हो रहा है आपका, गैस में चेंज हो रहा है। वो हीट में यूज़ हो रही है लिक्विड को गैस में चेंज करने में, लेकिन थर्मोमीटर में शो नहीं हो रही, मतलब थर्मोमीटर में तो वो हीट हाइड हो रही है ना, तो वही क्या होती है हमारी हिडन हीट। क्या होती है वो हमारी हिडन हीट, मतलब the heat energy required to change the state. State को चेंज करने में हीट एनर्जी रिक्वायर हो रही है, जो ज़रूरत पड़ रही है, लेकिन थर्मोमीटर में वो शो नहीं हो रही, तो वो क्या होती है हमारी hidden heat means latent heat. अब सिमिलरली स्टेट चेंज करनी है, मान लो सॉलिड से लिक्विड चेंज करना है और लिक्विड से गैस चेंज करना है। सॉलिड से लिक्विड चेंज, सॉलिड से लिक्विड को क्या बोलते हैं हम, फ्यूज़न। क्या बोलते हैं सॉलिड से लिक्विड को हम, फ्यूज़न बोलते हैं। तो जब सॉलिड से लिक्विड में जो हीट यूज होगी उसको क्या बोल देंगे, latent heat of fusion. Liquid से गैस में जो चेंज होगी उसको क्या बोल देंगे, latent heat of vaporisation. क्या बोल देंगे हम उसको, latent heat of vaporisation. ठीक है, समझ आ गया आपको ये। चलो करते हैं नेक्स्ट। अब इसमें क्या है आपका एक और सब्लिमेशन। सब्लिमेशन क्या होता है? सब्लिमेशन वो होता है, हम कहते हैं कि सॉलिड से लिक्विड में चेंज होता है, लिक्विड से गैस में चेंज होता है। लेकिन अगर कोई सब्सटेंस सॉलिड से सीधा गैस में चेंज हो जाए या गैस से सीधा सॉलिड में चेंज हो जाए, सॉलिड से सीधा मतलब कि लिक्विड नहीं बना वो, सॉलिड से सीधा गैस में चेंज हो गया, वो क्या होता है हमारा सब्लिमेशन। क्या होता है वो हमारा सब्लिमेशन, कि सॉलिड से सीधा किस में चेंज हो गया, गैस में चेंज हो गया। फॉर एग्जाम्पल जो नेफ्थलीन होती है या कपूर की गोली होती है जिसको कैम्फर बोलते हैं, जो पूजा में यूज़ होती है, तो क्या होता है कि जो, या फिर नेफ्थलीन बॉल्स होती है ना जो कपड़ों में यूज़ होती है कि ताकि कपड़े ख़राब ना हो, उनमें से स्मेल ना आए, तो हम उसमें वो छोटी सी बॉल रख देते हैं नेफ्थलीन की, तो वो वाली, तो क्या होती है वो सॉलिड से लिक्विड नहीं बनती, वो सॉलिड से डायरेक्ट गैस बनती है। तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं हम, सब्लिमेशन। गैस से सॉलिड को भी सब्लिमेशन कह देते हैं, लेकिन इसका नाम भी रख देते हैं हम डिपो, वो डिपॉजिट होता है ना, डिपोजिशन, क्या बोलते हैं उसको, डिपोजिशन। देखो ये बिल्कुल ईजी है, डिपोजिशन यानी गैस से सॉलिड बनेगा मतलब कुछ डिपॉजिट होगा। सबसे पहले आप डिपॉजिट लिख दो, डिपॉजिट, फिर डिपोजी आई ओ एन लगा दो, डिपोजिशन, ठीक है, डिपोजिशन हो जाता है। नेक्स्ट करते हैं effect of change of pressure, कि प्रेशर का इफेक्ट क्या हो रहा है। भी प्रेशर चेंज कर रहे हैं तो क्या होगा। सपोज करो आपने क्या किया, आपने वाटर को बॉईल कर लिया, ठीक है, वाटर को बॉईल कर लिया और अब आपने गैस को कर दिया बंद। गैस को क्या कर दिया आपने, ऑफ कर दिया, ठीक है, गैस को ऑफ कर दिया। ऊपर आपने एक प्लेट को कवर कर दिया, ठीक है, आपने ऊपर एक प्लेट को कवर कर दिया। थोड़ी देर बाद आप क्या देखोगे कि इस प्लेट के नीचे ड्रॉप्स आ जाती हैं। होता है ना ऐसा, प्लेट के नीचे ड्रॉप्स आ जाती हैं। वो क्यों आई ड्रॉप्स? क्या वाटर इतना ज़्यादा टच कर गया उसको कि वो, वो वाटर उधर टच हो गया उसके? नहीं ना, अगर वाटर कम भी है तब भी वो क्या है, ड्रॉप्स आ जाती हैं। आप चाय ले लो, अगर चाय पे भी आप प्लेट कवर कर देते हो तो उस प्लेट के नीचे ड्रॉप्स आ जाती है। क्या वो ड्रॉप्स पानी की होती है या वो ड्रॉप्स चाय की होती हैं? ऑफ कोर्स वाटर ड्रॉप्स होती है ना, वो पानी की ड्रॉप्स होती है। तो वो कहाँ से आई, क्या हुआ ऐसा? तो देखो क्या होता है कि जो हमारा, जो हमारे वेपर्स बनते हैं ऊपर, इस तरीके से वेपर्स बन रहे हैं, वेपर्स जान जाते हैं ऊपर। जब वेपर्स मतलब जो भाप निकल रही है, स्टीम निकल रही है, वेपर्स है जो ऊपर जाना चाहते हैं। अब हमने क्या कर दिया, यहाँ पे प्लेट कवर कर दी, प्लेट ने उसको बाहर नहीं जाने दिया, तो प्लेट ने क्या क्रिएट कर दिया वहाँ पर, प्रेशर क्रिएट कर दिया। प्लेट ने क्या क्रिएट कर दिया वहाँ पर, प्रेशर क्रिएट कर दिया। अब प्रेशर वो क्या करेगा, उस जो अपने गैस के पार्टिकल बाहर जाना चाहते थे वो प्लेट से टकराएंगे और किस में चेंज हो जाएंगे, लिक्विड में चेंज हो जाएंगे। तो ये देखो प्रेशर का इफेक्ट है कि गैस से किस में चेंज हो रहा है, वो लिक्विड में चेंज हो रहा है। Under high pressure C O two come into solid state. अगर बहुत ज़्यादा प्रेशर हो, सी ओ टू मतलब कार्बन डाइऑक्साइड भी सॉलिड स्टेट में आ जाती है। आपने ये ऑब्जर्व किया कि जो हमारे घर में आइस होती है, ठीक है, और आपने सुना होगा स्नोफॉल, स्नोफॉल सुना है, ठीक है, तो जो बर्फ़ गिरती है और एक हमारे घर में जो आइस होती है, तो आप ये बताओ क्या ये दोनों सेम होती है या डिफरेंस होता है? ऑफ कोर्स डिफरेंस होता है ना, हमारे घर में आइस तो बिल्कुल डिफरेंट होती है, लेकिन वो स्नोफॉल तो बिल्कुल ही वो अलग होती है, मतलब ड्राई आइस होती है वो, है ना। वो क्या होती है अपनी ड्राई आइस। तो पता है वो ड्राई आइस क्या होती है, जो सी ओ टू है, क्या है आपका जो सी ओ टू है, जब सी ओ टू सॉलिड स्टेट में होता है, सी ओ टू क्या होता है, सॉलिड स्टेट में होता है, वही क्या होती है आपकी ड्राई आइस होती है। यहाँ से एक नई चीज़ सीखने को मिली ना कि जब C O two come into solid state directly, ये सी ओ टू जो सॉलिड स्टेट में होता है उसको क्या बोलते हैं हम, ड्राई आइस बोलते हैं। चलो देखते हैं अब इसमें क्या है कि लिक्विड को जब हम टेम्परेचर देंगे वो किस में चेंज हो जाएंगे, वेपर्स में चेंज हो जाएंगे, ऑफ कोर्स नो डाउट। अगर वेपर्स को प्रेशर देंगे, वही बात होगी ना, अगर वेपर्स ऊपर जा रहे हैं, हमने प्लेट कवर कर दी, उसको प्रेशर क्रिएट कर दिया, तो वो क्या होता है हमारा लिक्विड में चेंज हो जाता है। और इस प्रोसेस को बोलते हैं कंडेंसेशन। क्या बोलते हैं हम इस प्रोसेस को, कंडेंसेशन। मतलब कि क्या हुआ, वेपर्स ऊपर जाना चाहते थे, हमने उस पर प्लेट कवर कर दी, प्लेट ने प्रेशर क्रिएट कर दिया, प्रेशर क्रिएट कर दिया तो जो हमारा लिक्विड, जो हमारे वेपर्स थे वो दोबारा से किस में बन गए, लिक्विड में बन गए। It means वो क्या हो गए, कंडेंस हो गए। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, कंडेंसेशन। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, देखो इसमें क्या है, एक फ्लो चार्ट की फॉर्म से देख लेते हैं इस तरीके से कि क्या हुआ जब हमारा सॉलिड है, ठीक है, सॉलिड किसमें चेंज हुआ, लिक्विड में चेंज हुआ। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, फ्यूजन। सॉलिड किसमें चेंज हुआ, लिक्विड में, तो क्या बोलते हैं, फ्यूजन। अगर वही लिक्विड सॉलिड में चेंज हो जाए, मतलब कि वाटर है, वाटर को हमने क्या कर दिया, आइस जमा दी उसकी, ठीक है, तो उस प्रोसेस को बोलते हैं सॉलिडिफिकेशन। क्या बोलेंगे उसको, सॉलिडिफिकेशन। तो ठीक है, उसके बाद क्या है, लिक्विड को गैस में चेंज करना है। जब लिक्विड को गैस में चेंज करते हैं तो हमें पता है, आप ना वाटर का एग्जाम्पल लेके चला करो, आपको बहुत सिंपली लर्न हो जाएगा कि लिक्विड है उसको हमने किसमें चेंज करना है। अब हमने इसको गर्म कर दिया, वेपर्स बन गए, तो मतलब लिक्विड से जब गैस में जा रहे हैं तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम, वेपोराइजेशन। क्या बोलेंगे उसको, वेपोराइजेशन। अब देखो जो गैस है, गैस से लिक्विड में जाएगा। अब यहाँ से फिर याद कर लो कि गैस ऊपर जा रही थी, हमने प्रेशर क्रिएट कर दिया और वो किसमें चेंज होगी, लिक्विड में चेंज होगी, मतलब कंडेंस हो गया, तो उसको क्या बोलते हैं हम, कंडेंसेशन। और आपको बताया था कि क्या है, जो सॉलिड से डायरेक्टली गैस में जाए वो क्या होती है आपकी सब्लिमेशन। वैसे दोनों को सब्लिमेशन बोल सकते हैं कि सॉलिड से गैस में जाए या गैस से सॉलिड में, लेकिन आपकी बुक में एक नाम लिख रखा होगा तो इसीलिए बता रही हूँ। सॉलिड से गैस में जाए तो सब्लिमेशन, गैस से सॉलिड डिपॉजिट हो जाए तो वो क्या होता है हमारा डिपोजिशन। क्या होता है, डिपोजिशन होता है, ठीक है। एक चीज़ और सीखते हैं हम, डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट करना बहुत सिंपल है। देखो क्या होता है, जो जीरो डिग्री सेल्सियस होता है ना वो 273 केल्विन के इक्वल होता है। आप इसको याद कर लो। हमारी टेम्परेचर की यूनिट होती है, जो हमारी ऐसा यूनिट होती है ना टेम्परेचर की, वो केल्विन होती है, मतलब केल्विन में उसको करते हैं। लेकिन टेम्परेचर की बहुत सारी यूनिट्स होते हैं, जैसे डिग्री सेल्सियस हो गया, डिग्री फारेनहाइट हो गया ना, इस तरीके से। तो क्या है कि जो डिग्री सेल्सियस है, जीरो डिग्री सेल्सियस में 273 केल्विन होते हैं, ओके। तो वन डिग्री सेल्सियस में कितने होंगे, 273 प्लस वन कितने हो गए, 274 केल्विन। तो इसका मतलब क्या हुआ कि डिग्री सेल्सियस को केल्विन में चेंज करने के लिए हमें 273 प्लस करना होगा। जैसे 100 डिग्री सेल्सियस है तो उसको केल्विन में करना है तो 100 प्लस 273 कितना हो गया, 373 केल्विन। अच्छा जी, अगर उल्टा करना हो तो केल्विन को डिग्री सेल्सियस में करना हो तो 273 क्या कर देंगे हम, माइनस कर देंगे, ठीक है। तो जीरो डिग्री सेल्सियस में कितने केल्विन होते हैं, 273। डिग्री सेल्सियस को केल्विन में करना है तो क्या करेंगे, प्लस करेंगे, और केल्विन को डिग्री सेल्सियस में करना है तो क्या करेंगे हम, माइनस करेंगे। बहुत ज़्यादा ईजी है, तो छोटे बच्चों वाला प्लस माइनस है और कुछ भी नहीं है। बस इस तरीके से याद रख लो कि अगर हमारे पास आंसर केल्विन में है और डिग्री सेल्सियस में है तो केल्विन वाला आंसर बड़ा होगा, ठीक है। यहाँ से आपको याद रहेगा कि किसमें प्लस करना है किसमें माइनस। केल्विन वाला आंसर प्लस होगा, बड़ा होगा, तो इसका मतलब जब भी केल्विन में चेंज करना होगा तो आपको 273 क्या करना होगा, प्लस करना होगा, और डिग्री सेल्सियस में करने के लिए माइनस करना होगा। चलो आपके लिए क्वेश्चंस हैं ये।
ठीक है, आपके लिए ये क्वेश्चन है, ये आपने खुद ट्राई करने हैं। थ्री हंड्रेड केल्विन को डिग्री सेल्सियस में, इनको भी डिग्री सेल्सियस को केल्विन में, इसको भी इस तरीके से, ठीक है। तो ये आपने करने हैं और जो आज पढ़ाया है उसके अच्छे से नोट्स बनाने हैं, उसको मैनेज करना है, जो समझना है क्वेश्चंस पुट करने हैं और अपना होमवर्क करके मुझे फीडबैक देनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए wish you all the best, thank you so much.